डिजी लेशन्स फ्रॉन्दा हाउस ओप नवांकुर में आप सभी का स्वागत है बच्चो आज हम विश्य सामजी विग्यान के पार्ट बाइस औरंग जेब तथा मुगल सामराज का पतन भाग एक के बारे में पढ़ेंगे बच्चो आजिव के सासनकाल में मुगल सामराज का अविस्तार कहां कहां तक था ・ दुसरा है औरंग जेब के सासनकाल की प्रमोगटनाओं की जानका जी तिसरा है मुगल सामराज के पतन के क्या कारण थे बच्चो औरन जेब इस्लाम धर्म का कटर अन्याई था उसने हिंदू जनता पर जजिया तथा तीरते अत्रकर लगाई थे चित्रकला तथा संगीत को गेर इसलामी मानते हुए उसने उस पर प्रतिवंद लगा दिया था उसकी कटोर नीती और अबिस्वासी सभाब के कारण उसके खिलाब ससक विद्रो उठ खड़े हुए थे जिन्हें दावाने के प्रयासों में सामराज का प्रशासन कमजोर हुता चला गया और उसकी आर्थिकी स्थिती भी बिगड़ती गई बच्चो औरंग जेब के सासन काल की प्रमुगटना है तो पहली गटना है बुंदेलों जाटों तथा सतनामियों के विद्रो बुंदेल खंड में चंपत राय ने औरंग जेब के खिलाब विद्रो शुरूगर दिया था पराजित होने पर उसने मुगल सत्ता को सुईकार करने की अपिक्षा आत्म हत्या करना उसने बेतर समझा उसके उत्रा दिकारी यान उसका पुत्रुजुथा च्छतर साल उसने भी औरंग जेब के विरुद्ध विद्रो किया और धमोनी तथा कालिंजार पर उसने अपना प्राजिकार कर लिया था अंत तक औरंग जेब उसका दमन न कर सका आगरा और मतरा के आसपास निवास करने वाली जाटों ने भी औरंग जेब के विरुद्ध विद्रो किया उनको औरंग जेब से शिकायत थी कि लगान अधिक है जिसे चुकाने में भी आस्मर्त हैं जाट का बिद्रो औरंग जेब के सासंकाल की अंतिता चलता रहा था। बच्चो सत नामियों का मुख्य केंद्र नार नौल और मेवाड था। बेस्वयम को सत्य के नाम के उपासर मानते थी। और ये लोग पुजारी जैसी बेशवुशा यनी कपड़े पहनते थी। औरंग जेब के धार्मिक अचारों के कारण इन्होंने बिद्रो किया। औरंग जेब ने इनके बिद्रो को कठोरता से दावा दिया। अगला है सिक्खों से संगर्ज। औरंग जेब इसलाम का कटर अन्याई था। जवर्जस्ती धर्म परिवतन की उसकी नीती के बिरोध में हिंद्यों के धर्म की रक्षा के लिए सिक्खों के नौबे गुरू तेक बहाद्दूर आई। उनका मानना था कि प्रतेक ब्यक्ति अपने धर्म में विस्वास रखने के लिए स्वतंत्र है। बे संकीन संप्रदायबाद के बिरोधी थे। गुरू तेक बाद्दूर ने औरंग जेब की निती का बिरोध किया। इसके फलसरूप औरंग जेब ने उनको कैद कर लिया। और सन 1675 इश्वी में दिल्ली के चानवी चौक में उनका सीस काट दिया गया। इस प्रकार तेक बाद्दूर ने आदर्शों की रक्षा के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दिया। जिस इस्थान पर उनका सीस काट गया था। उस इस्थान पर सिखों का प्रसिद्ध गुरुद्वारा सीसकंज इससे थै। इसके पश्चात गुरु तेक बाद्दूर के पुत्र गुरु गोविन सिंग ने खालसा पंत की इस्तापना की। बच्चो यह आप मांचेतर देख रहा हैं। यह मुगल सामराज के विस्तार का मांचेतर है। बच्चो इनके नितरत में सिख मुगलों से निरंतर संगर्ज चलती रहे। गोविन्द सिंग ने मुगलों के खिलाप सिखों को शेनिक सकती बलके रूप में संग्ठित किया। गुरु गोविन्द सिंग को बहुत सारी कटनाईयों का सामना भी करना पड़ा। औरंग जेब ने गुरु गोबिंद सिंग के दो पुत्रों को जीवित दीवार में चुनवा दिया था, फिर भी सिखों का संगर्स जारी रहा, बच्चो मराठों से संगर्स, दच्छन में मराठे मुगल सामराज को चुनवती दे रहे थे, मराठा सक्ति का नित्र तो सिवाज कर रहे थे, औरंग जेब ने मराठों की सक्ति को कुचलने की कोशिस की, परंतु वह अंतिम समय तक इस कार में सफल नहीं हो सका, सन 1707 इस्वी में औरंग जेब की म्रत्वी हो गई, औरंग जेब के उत्त्रा दिकारी ना तो सामराज का कारवार समाल सके, और ना विवेने प द्रोहों को रोक सके, फाल सरूप मुगल समराज का पतन सुरू हो गया, बच्चो नादर साय का आकरमन, 1749 इस्वी में इरान के सासक, नादर साय ने मुगल समराज की कमजोरी को देखकर आकरमन किया, उसने दिल्ली में लूट व कतले आम का आदिश दिया, शाय जहां का बनवाया हुआ मईरु सिंगासन वह अपने साथ ले गया, 28 सताबदी में बादसाहों, मनसबदारों वे अमीरों के बल पर चलने वाला शक्ति साली मुगल समराज अब कमजोर होता चला गया, भारत में एक बार पुनहें छुटे छुटे राजी अस्तित्व मे आ गये, बच्चो मुगल सामराज के पतन के कारण, पहला कारण है सामराज की विशाल था, मुगल सामराज के अत्यदिक विशाल होने के कारण, संपून सामराज पर नियंतरन रखना कठिन था, उसके उत्तरदिकारी आयोगी थे, इसलिए बेबी सामराज की रक्षा ना कर स दुसरा है उत्तरदिकार की नियम का अभाव पतेक शासक की मृत्यु के पश्चा उनके पुत्रों में राज्य प्राप्ति के लिए संगर्स होता रहा जिससे सामराज कमजोर होता चला गया अगला है औरंग जेब का अबिश्वासी सभाव एवं कटर धार्मिक नीती औरंग जेब अपने पुत्रों पर भी बिश्वास नहीं करता था वह है अपने पुत्रों को राजनेतिक एवं सैनिक सिक्षा प्रदान नहीं कर सका जिससे बे अयोग गरह गए औरंग जेब की अनुदार वा आसेशनुता पूर्ण धार्मिक नीती के कारण सिक्षों, जाटों, सतनामियों, राजपूतों, मराठों आदी के द्वारा अपने धर्म की रक्षा के लिए केगाई संगर्सों को कोचलने के प्रियास में लगातार युद्ध चलते रहे जिसके परणाम सरूप मुगल सामराज का पतन हुआ अगला है औरंग जेब की दच्छन भारत नीती औरंग जेब ने अपने जीवन के अन्तिम 25 बर्स भारत के दच्छन भागों में युद्धों में ब्यतित किये इसके फलसरूप उत्तर भारत में प्रसासन पर मुगलों की पकड़ धीली पढ़ने लगी युद्धों के कारण राजकोस भी खाली हो गया अगला है बिलासी सासक एवन सारदार मुगल सासकों की बिलासिता और इस्थापत्य प्रेम के कारण सामराज की आर्थिक स्तिती खराब हो गई थी भवन निर्माण तथा रासी ठाटबाट में अत्यदिक धन खर्च किया गया मुगल सरदारों की बिलासिता चारित्रिक दुर्बलता समराट के प्रती निष्था में कमी आ गई थी तथा गुटबाजी मुगल समराज के पतन का कारण बनी अगला है विदेशी आकर्मन इसमें नादिर साय का आकर्मन इरान के साथ सक नादिर साय ने मुगल समराज की कमजोरी को देखकर सन 1749 में आकर्मन कर दिया उसने दिल्ली में कतले याम करवाया तथा साय जहां का प्रसिद्ध सिंघासन जिसका नाम है तक्ते ताउस उसमें कोहिनूर हीरा जड़ा गया था तो कोहिनूर हीरा तथा सत्तर करोल की संपदा लूट कर इरान ले गया अगला है एहमत साय अब्दाली का आकर्मन एहमत साय अब्दाली नादर साय का मेतपून शैनापती था उसने सन 1747 इस्वी में नादर साय की हत्या के बाद वैसोयम सासक बन गया था इधर भारत में मराठे अपनी शक्ती बढ़ाने बढ़ा कर अपना प्रभाव उत्तरभात पर करना चाहते थे दिल्ली और पंजाब से अफगानों को बाहर निकालने की मराठों की कोशिस के फालसरूप 14 जन्वरी 1761 इश्वी के दिन मराठों और एहमसाय अबदाली के बीच पानी पत का तीसरा युद्धुआ था इसमें मराठे हार गए मराठों को कुश समय के लिए उत्तरभारत से हटना पड़ा इन दोनों आकर्वनों से मुगल सामराज दिली के आसपास के चितर तक सिमितर रह गया अगला है अंग्रेजों का कबजा मुगल सामराज को गिराने में अंग्रेजों ने भी भाग लिया अंग्रेज ब्यापारी धीरे धीरे एक राजनेतिक सत्ता बन गए अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के उस सारे हिस्से पर अपना अधिकार कर लिया जो पहले कभी मुगल सामराज का अंग था अगला है नौ सैना की कमी नौ सैना की ओर ध्यान ना देना मुगल सामराज के लिए बहुत नुकसान दायक सिद्ध हुआ इसका प्रणाम यह हुआ की यूरोप की सक्ति साली नौ सैना के आगे मुगल सैना ठेर ना सकता अगला है यूरोपिय सक्तियां यूरोप में भारतिय बस्तियों बिसेशकर बस्त और मसाली की बहुत मांग थी इसलिए यूरोपिय देशों पोर्तगाल, हालेंड, फ्रांस और इंगलेंड के ब्यापारियों ने भारत से ब्यापार करने के प्रयास तेश कर दिये उन्होंने ब्यापारिक कमपनियां इस्तापित की भारत में अपने सामान के सुरक्षित रखने के लिए उन्होंने गोदाम बना लिए और सेना भी रखने लगे इन कमपनियों में आपस में प्रतिदोंदिता सुरू हो गई मुगल समरच के कमजोर होते ही सौतंत राज्यों में संगर सोने लगे जिसका लाप विदेशी ब्यापरियों ने उठाया बे अपनी नौसेना तता सक्ति के बल पर भारत की राजनिती में दखल देने लगे धन्यवाद